Namaskaar Dosto, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने एंड्रॉयड टीवी या स्मार्ट टीवी में माउस कैसे चला सकते हैं। यहाँ पे हमने अपने पास एक माउस ले रखा है, आप देख सकते हैं। कोई सी भी कंपनी का माउस हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ये हर टीवी में कनेक्ट हो जाएगा। चलाना कैसे है मैं बताता हूँ। बस एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, आपको जब माउस होना चाहिए वो एक यूएसबी माउस होना चाहिए, यानी कि ऐसा होना चाहिए। इसे यूएसबी माउस कहते हैं। अगर आपके पास गोल वाला माउस है, यानी कि दूसरी पिन उसकी गोल वाली है, तो वो कनेक्ट नहीं होता है। ये माउस आपको चाहिए ऐसा वाला। हमने अपने टीवी में पहले से ही Keyboard कनेक्ट कर रखा है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो हमने अपने टीवी में इसे कनेक्ट कर रखा है, बस अपने हमको माउस को कनेक्ट करना है। माउस को कनेक्ट करने के लिए आपको अपने टीवी को पलटना है पीछे की तरफ, जहाँ पे सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। देखिए यहाँ पे इसमें यूएसबी वाला ऑप्शन भी दे रखा है, ये देख सकते हैं। यहाँ पे हमने यहाँ पे Keyboard लगाया है और यहाँ पे माउस का ऑप्शन है। तो यहाँ पे आप कुछ भी यूएसबी वाला लगा सकते हो, जैसे कि माउस या कुछ और चीज़, पेन ड्राइव वगैरह भी। तो यहाँ पे हम इसे लगा देते हैं। थोड़ा टाइट रहेगा शायद ये पहली बार अगर आप इसे लगा रहे हो तो। तो यहाँ पे हम इसे लगा देते हैं। लग गया है, कनेक्ट हो गया है। इसे हम सीधा कर देते हैं, तो सही से हम धीरे से करते हैं इसको, और अपने फ़ोन को हम स्टैंड पे लगा देते हैं। और हमारे माउस में लाइट आ गई है, आप देख सकते हैं। अब आपको मैं दिखा देता हूँ, देखिए इस वाला व्हील से हम इसे ऊपर नीचे कर सकते हैं। और मैं आपको इसे किसी गत्ते पे रख के दिखाता हूँ, जैसे कि ये गत्ता है तो हम इसे चलाएंगे, आप देख सकते हैं उसकी स्क्रीन पे, टीवी की स्क्रीन पे हम इसे यूज़ कर सकते हैं। सेटिंग में जाते हैं, इस पर क्लिक करते हैं, ये ओपन हो चुका है। इस पर हम क्लिक करते हैं, ये ओपन हो चुका है। ऐसे आप कर सकते हैं। अगर आपको बैक करना है, जैसे कि पिछली स्क्रीन पे जाना है, आपको इस वाले बटन को यूज़ करना है। मैं दिखाता हूँ, इस वाले बटन से हम पीछे आ जाएंगे। मैं फिर से दिखाता हूँ, जैसे कि यहाँ पे हम ब्राउज़र में आते हैं, हम इसे क्लिक करते हैं, ये वाला बटन क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद ये ओपन हो चुका है। हम इस वाले बटन को प्रेस करेंगे, ये वापसी उसी वाले पेज पे चला जाएगा जहाँ से आया था। ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें। और अगर आप कुछ और पूछना चाहते हैं इसके बारे में तो पूछिए। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।